नमस्कार, आपके साथ मैं हूं deepika sharma, आप देख रहे हैं crime tak. शुरुआत करते हैं वर्ल्ड क्राइम बुलेटिन में। सबसे पहले जो खबर सामने आई है वो ये है कि 7 सहायता कर्मी यानी कि israel और हमास की जो जंग चल रही थी उस बीच ये 7 लोग जो खाना पहुंचाने का काम कर रहे थे इनकी मौत हो जाती है, जिसके बाद america के राष्ट्रपति जो बाइडन ने israel की आलोचना की है क्योंकि ये लोग खाना पहुंचा रहे थे, एक पुण्य का काम कर रहे थे, भूखे लोगों को खाना दे रहे थे, लेकिन इजरायली ने इन लोगों को निशाना बनाया, हवाई हमला किया, जिस वजह से इन 7 लोगों की मौत हो जाती है। बाइडन ने इसकी आलोचना की है। बाइडन ने गाजा में घातक हमलों पर नाराजगी जाहिर करते हुए कहा कि वो युद्ध के बीच भूखे लोगों को खाना पहुंचा रहे थे, वो काफ़ी बहादुर और निस्वार्थ थे। फिलिस्तीनियों को खाना पानी पहुंचाने वाली संस्था वर्ल्ड सेंट्रल किचन के लिए काम करने वाले 7 सहायक कर्मी गाजा में एक इजरायली हमले में मारे गए। हमले के बाद ये सामने तस्वीरें आई हैं जो काफ़ी भयावह हैं। उनकी कार को कैसे ध्वस्त किया गया वो देखा जा सकता है। इजरायली सेना ने ड्रोन हमले में सहायता कर्मियों की कार को निशाना बनाया। इस हमले में ऑस्ट्रेलियाई पिता और मिजोरम की रहने वाली एक महिला की बेटी की मौत हो गई, यानी कि इसमें ये 2 लोग भी शामिल थे जो खाना पहुंचा रहे थे, जिनकी मौत हो जाती है। जिसके बाद जो बाइडन ने कड़ी निंदा की है, आलोचना की है कि नागरिकों की रक्षा करना उनका धर्म था जो कि नहीं हुआ, यानी कि इन लोगों ने अपनी जान गंवाई है जो भूखे लोगों को वहां खाना पहुंचा रहे थे। और अगली बड़ी खबर, ताइवान में एक बड़ा भूकंप आया है जिसकी तीव्रता 7.4 बताई जा रही है। ये सबसे बड़ा भूकंप है अब तक का इस देश में। 25 साल बाद ये भूकंप आया है, जिसकी तस्वीरें देखकर आप भी हैरान हो जाएंगे कि कितनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स इसने हिला दी हैं, ध्वस्त कर दी हैं। ये भूकंप ताइवान में आया जहां से लोग अपनी जान बचाकर भाग रहे हैं। इसके अलावा 7.4 इसकी तीव्रता नापी गई है। भूकंप से जुड़ी कई तस्वीरें सामने आई हैं। देश को इसका बड़ा नुकसान पहुंचा है। वहां की इमारतें नीचे की ओर झुक गई हैं। इससे ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि इस भूकंप का झटका कितना तेज हो सकता है। ध्वस्त इमारतों में लोगों के दबे होने की आशंका भी जताई जा रही है। वहीं जापान ने अपने तटों के लिए वार्निंग जारी कर दी, यानी कि वार्निंग लगातार वहां जारी कर दी गई है। ये इस भूकंप से कई लोग दबे रहने की आशंका भी जताई जा रही है। पूरा प्रोसेस चल रहा है वहां से लोगों को निकालने का, लेकिन बिल्डिंग्स देखकर, ये तस्वीर देखकर अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि कितना बड़ा और कितना भयावह भूकंप ताइवान में आया है। और अगली खबर, पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री Imran Khan ने आरोप लगाया है कि उनकी बीवी यानी कि बुशरा बीवी को जहर दिया जा रहा है। ये उन्होंने आरोप लगाया है कि उन्हें खाने में जहर मिलाकर दिया जा रहा है। बुशरा बीबी अभी अपने निजी निवास में ही जेल की कैद में बंद है और Imran Khan भी अपनी सज़ा काट रहे हैं। तो उन्होंने ये आरोप लगाया कि उनकी बीवी को जहर दिया जा रहा है।
उनकी पत्नी को अगर कोई नुकसान होता है तो सेना प्रमुख को जिम्मेदार ठहराया जाएगा, ऐसा Imran Khan ने कहा है। Imran Khan ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नेता के न्यायाधीश नासिर जावेद राणा को सूचित किया कि पूर्व प्रथम महिला को जहर देने का प्रयास किया गया था। उन्होंने आरियाला जेल में 190 मिलियन पाउंड के तोशखाना भ्रष्टाचार मामले की सुनवाई के दौरान ये जानकारी दी। उन्होंने दावा किया कि बुशरा के त्वचा और जीभ पर निशान थे। Imran Khan ने कहा कि मुझे पता है कि इसके पीछे कौन है और उन्होंने आरोप लगाया है कि बुशरा बीबी को जहर दिया जा रहा है और उन्हें काफ़ी ज़्यादा नुकसान उनकी स्किन पर, उनकी जीभ पर पहुंचा है, जो उन्होंने देखा है, ऐसा Imran Khan ने आरोप लगाया है। और अगला मामला फिनलैंड से आया, जहां पर एक 12 साल की, महज 12 साल की उम्र में एक बच्चे ने ताबड़तोड़ गोलीबारी की है। स्कूल में गोलीबारी की गई है, जिससे एक छात्र की मौत भी हो जाती है। पूरी पुलिस इस पूरे मामले को सुलझाने में लगी हुई है। इस बच्चे को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। कल सुबह 9 बजे करीब ये फायरिंग की वारदात हुई है। मौके पर पहुंची पुलिस ने स्कूल और आसपास के इलाकों को अपना कब्जे में ले लिया। फिर जल्द ही हालात पर काबू पाकर संदिग्ध हमलावर को गिरफ्तार भी कर लिया गया। फिनलैंड सरकार ने इस घटना की निंदा की है। फिनलैंड में इससे पहले भी स्कूल में गोलीबारी हुई है। पहले साल 2007 में और फिर 2008 में गोलीबारी की घटना हुई थी और इन दोनों घटनाओं में 19 लोगों की मौत हुई थी। इसके बाद फिनलैंड सरकार ने बंदूक रखने की न्यूनतम आयु बढ़ाने के साथ साथ बंदूक कानूनों को भी काफ़ी सख्त कर दिया है। फिनलैंड पुलिस फिलहाल उस शख्स से पूछताछ कर रही है जिसने गोलीबारी की है, लेकिन 12 साल की उम्र में एक शख्स बच्चा बंदूक उठाकर लोगों पर हमला कर रहा है। ऐसी वारदात फिनलैंड से सामने आई है। और अगली खबर, israel के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने अल जजीरा चैनल को आतंकवादी चैनल बताया है। उन्होंने अपने देश में इस पर रोक लगा दी। उन्होंने कहा कि एक आतंकवादी चैनल है और वो उनके देश के खिलाफ खबरें दिखाता है। उन्होंने कहा कि अल जजीरा के प्रसारण पर रोक लगाने की बात कही है। इस चैनल को टेररिस्ट करार दिया है बेंजामिन नेतन्याहू ने। नेतन्याहू की तरफ से एक बयान भी सामने आया है कि अल जजीरा ने israel के खिलाफ रिपोर्टिंग की है। नेतन्याहू ने कहा कि आतंकवादी चैनल अल जजीरा अब israel से प्रसारित नहीं होगा। उन्होंने कहा कि मैं चैनल की गतिविधि को रोकने के लिए नए कानून में कार्रवाई करने जा रहा हूं। अभी उन्होंने तत्काल प्रभाव से उसे रोक दिया है, प्रसारण को रोक दिया है। ऐसा बेंजामिन नेतन्याहू ने सोशल मीडिया पर पोस्ट करके लोगों को बताया है कि वो उनके देश के खिलाफ रिपोर्टिंग कर रहा है। और फिलहाल इस वर्ल्ड क्राइम बुलेटिन में इतना ही। ताज़ा खबरों के लिए देखते रहिए crime tak.